Hi welcome to my channel. इस video में सॉल्व करेंगे या फाइंड करेंगे square root of 150.0625। तो यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, डेसिमल के राइट साइड में फोर डिजिट्स हैं जिसका पेयर बन सकता है, ठीक है। तो ये मोस्ट प्रोबेबली हो सकता है कि ये परफेक्ट स्क्वायर हो, और actually perfect square, perfect square जो है एक्चुअली है। हम जानते हैं कि परफेक्ट स्क्वायर जब रहता है तो डेसिमल के आगे इवन नंबर ऑफ डिजिट्स होते हैं, ये बिल्कुल याद कर लीजिए। तो खैर हम लोग सॉल्व करते हैं इसको। तो डेसिमल के राइट साइड में जो डिजिट्स हैं उनका पहले पेयर बना लेते हैं, तो ये 25 बन जाएगा और ये बन जाएगा। और डेसिमल के लेफ्ट साइड में अलग से बनाते हैं तो यहाँ बनेगा ये फाइव जीरो का और वन का नहीं बन पाएगा, वन का अलग से रखेंगे, ओके वन। तो यहाँ पर अब हमने बना लिया, तो वन को पहले हम सॉल्व करेंगे, मतलब वन में ले जाएंगे तो वन का स्क्वायर, मतलब कि वन जो है किसका, किस नंबर का स्क्वायर है, वन का ही है, तो हम वन से ले जाएंगे पहले पहले, तो वन वन जब वन यहाँ रखेंगे, कैंसिल आउट हो जाएगा, फिर फिफ्टी उतारेंगे और यहाँ पे ऐड कर देते हैं टू, और वन यहाँ पर लिख देंगे क्योंकि यहाँ पे आंसर आ रहा है, वन हो जाएगा। अब यहाँ टू हो गया, अब कितने से ले जाएंगे कि फिफ्टी आ जाए, तो टू से डिवाइड करिए फिफ्टी में कितना मिलेगा, टू से डिवाइड करिए फाइव में एक्चुअली, तो टू टू जा फोर, दो बार चला जाएगा, मतलब कि दो से चला जाएगा बिल्कुल करेक्टली, तो टू टू जा फोर, तो यहाँ पे हो जाएगा टू टू जा फोर एंड टू टू जा फोर, मीन्स मिल जाएगा क्या सिक्स। अब देखिए इसके बाद सिक्स के बाद जो है हम डेसिमल के बाद वाला पेयर उतारने वाले हैं, तो इसके बाद जो हम डेसिमल लगा देंगे, मतलब कि दो बार गया था दूसरी बार, तो ट्वेल्व के बाद हम डेसिमल लगा देंगे और ये ऐड करने पे मिलेगा four and two twenty four, और यहाँ पर उतार लेंगे जीरो सिक्स, ठीक है। हमेशा याद रखिए डेसिमल के बाद जब पेयर जो होता है उसको उतारते हैं तो डेसिमल बढ़ा लेते हैं। अब ट्वेंटी फोर से ले जाना है सिक्स हंड्रेड सिक्स में, तो कितने से ले जाएंगे, तो टू थ्री या सिक्स, थ्री टाइम्स चला जाना चाहिए, लेकिन थ्री से नहीं जा पाएगा क्योंकि थ्री से ले जाएंगे तो अधिक आ जाएगा इससे, तो हम ले जाएंगे टू से, टू टू जा फोर, टू फोर जा एट, टू टू जा फोर, माइनस करिए six four two, ten eight two and six five four one, one twenty two, और ट्वेंटी फाइव यहाँ पर उतार लेंगे और यहाँ पे ऐड कर लेंगे, मिलेगा आपको four and four and two, means two hundred forty four. अब यहाँ पर देखिए टू का टेबल पढ़िए और देखिए कि ट्वेल्व कितनी बार में आता है, तो टू सिक्स, टू सिक्स या ट्वेल्व आता है, लेकिन सिक्स टाइम्स में ले जाएंगे तो अधिक हो जाएगा। और यहाँ पर एंड में आप देख रहे हैं फाइव है, तो इसका मतलब कि फाइव से चला जाना चाहिए। तो यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, पहली बार वन से ले गए थे तो यहाँ पर वन हो गया, फिर दो से ले गए थे तो यहाँ पर दो हो गया, उसके बाद डेसिमल लगा करके कितने बार ले गए थे, दो से ले गए थे, यहाँ टू लिख देंगे, उसके बाद फाइव से ले गए हैं तो फाइव लिखेंगे, मतलब कि पहले देखते हैं कि फाइव से जा पाता है कि नहीं। फाइव से ट्वेंटी फाइव का फाइव हो जाएगा, two carry over and five हो जाए twenty, twenty and two, twenty two का two, two carry over and five हो जाए ट्वेंटी और टू फिर अगेन, तो ट्वेंटी टू होगा फिर से, फिर two carry over again and five two जा टेन और two twelve, cancel out. Means हमारा जो आ गया square root of this number, means हम लिख सकते हैं कि so square root of 150.0625 is 12.25. Okay, thank you so much for watching. Bye.